यह ड्राइवरों के खिलाफ है, यह मधुर्वर्ग के खिलाफ है, जान वजके नहीं करता है। वह गलती से अगर हो जाता है और अगलती से हो जाता है तो कोई भी ड्राइवर चाहता है कि उसको जो हैं स्पताल तक पहुंचा दे या पूलिस को ख़बर कर दे। कितना कमाता है ड्राइबर दस हजार से पंदरा हजार जो है ड्राइबर कमाता ही है तो दस से पंदरा हजार में वो साथ लाग रुपर नहीं दे पाएगा नतिजा यह है कि दस साल उसको जेल में भूगतना पड़ेगा और अगर जेल में भूगतेगा दस साल तो उसका परिव तो ये कहना है कि जो एक ताना साही से सरकार चला रहे हैं ये चीज ड्राइबरों की पसंद नहीं है आम जनता को पसंद नहीं है मोदी जी पटना आने वाले हैं हम कहते हैं मोदी जी मुर्दाबाद अब पटना नहीं आई है अपटना नहीं आई है नमस्कार मेरा नाम प्रिंस मिस्त्रा है और आप 24 देख रहे हैं जिस तरीके सभी देश में हीट एंड मामला जो है काफी विवादों में रहा है जो कि ट्राइवर जो है ट्रक और ड्राइवर जो है काफी लोग जो है धरना विरोध परदर्सन करके मतल इस यह लाया गया है मोदी सरकार के द्वारा यह ट्राइवरों के खिलाफ है यह मुद्रबर के किलाफ है क्योंकि यह जो कुई भी ऑकलिक परकश से को जाता है और गलती से हो जाता है तो कोई भी ड्राइवर चाहता है कि उसको जो हम अस्पताल Cly burger लेकिन यहां पबलिक ऐसी है कि उसको भीड इकठा होती है और ड्राइवर को मारना सुरू करती है और उसको अधमारा कर देती है या कभी-कभी उसको मार भी देती है तो इसी डर की बज़ा से जो है ढ़हते हैं उनको उनको जानन वुशन सौख नहीं है वो भागना तो यह एक मजबूरी ह हरे द्राइबध दस हजार से 15,000 तो 10-15,000 में वह 7,000 रुप्र नहीं दे पाएगा नतिजा यह कि 10 साल उसको जयल में भूगत न पड़ेगा और अगर जयल में समय दीजिए मैं अपना डिमांड पढ़ करके बताना चाहूंगा यह हम डिराइबर यूनियन का क्या डिवांड है संशेप में यही है कि यह जो हिट रन कानून है उसको वापस ले दूसरा है कि गारी एसिजेंट होने पर ड्राइबर की पूरी वेवस्था मालिक या सरकार कर चाहित है तो उसके परिवार को 10 लाख रुप्या मुआपजा दिया जाए और पाचमा है हम ड्राइबरों से 8 घंटे से अधी काम ना लिया जाए आट घंटे से ज्यादा काम भी लिया जाता है नहीं लिया जाए पर 25 आजा रुपया कम से कम ड्राइबरों का बेतन किया जा टीक है ओबर टाइम दिया जाए हम ड्राइबरों को साल में एक बार बोनस दिया जाए जो की नहीं मिलता है पर टेक महीने में चार छुटी निशित किया जाए इवन पर्वत होर बीमारी की सिति में दी जाने वाली छुटी का रुपया काटा ना जाए सभी ड्राइबरों का इसमान कार्ट बर्माने की ववस्ता किया जाए क्योंकि ज्याजा तर एक्सिडेंट होता है ड्राइबिंग लाइसेंस बनाने की परकिरिया में बिचवलियों की मनमानी को खत्म किया जाए और निश्ची सरकारी दर पर बनाने की ववस्ता किया जाए यह मोटा-मोटे हमारा डिमांड है और भी डिमांड है लेकिन हमने संशिप्त में आपको बताया कि एतना अवारा डिमांड है तो इस डिमांड के तहर्ट जो हम लड़ रहे हैं और 11 फरवरी को हमारा जो है कन्वेंशन है जिसमें पूरे बिहार के ड्राइबर जो है आएंगे तो इनको भी जो है 2024 में एक टौफा दिया जाएगा सक्ता की गद्धी से उखाल करके। लग रहा है जो अजाद भारत में काला कानून जो लागू किया गिया है इस कानून को बापस ले। क्योंकि ये कानून जो है करोरों ड्राइवर को दुख पहुचाने के अलावे और कुछ नहीं कर रहा है। आपको ये पता होगा कि जो भी ड्राइवर भाई हैं, ड्राइवरी कर रहे हैं, अधिकतर भूमी हिन होते हैं, वो गरीब होते हैं, एक कीड़े पे भी चक्का पर चणाना पसंद नहीं करता है। किसी आदमी पे क्यों एकसी डेंट करना चाहेगा, और अगर एकसी डेंट हो गिया, उसे हम बचाने के कोर्सिस करते हैं, तो पबलिक हमें मार देती हैं। किसी भी तरह से सफल हम हो जाते हैं उसको पहुँचाने में, तो यह जो सजा कितनी कम की जाएगी, यह नहीं बताया जा रहा है। गलत है तो यह कहना है कि जो एक ताना साही से सरकार चला रहे हैं यह चीज ड्राइबरों की पसंद नहीं है आम जनता को पसंद नहीं है जी पतना रहे हैं हम कहते हैं मॉदी जी मुर्दाबाद अहाइब रजई आप अधwelिक यहां जा भी लेकर लुक्त लारा है क्यों किये जा रहा है हमारे क्या बोलते हैं हम इस साजी और हमारे देश के पर्धान मंत्री आ हैं बहुत खुसी की बात है लेकिन आने से पहले ड्राइबर पर जो काला कनून लाएं वो बापस कर ले हम लोग उनको सवागत करेंगे नहीं तो फिर हम लोग काला ध्यंदा पर लेकर आति करेंगे अगर सरकार इस नियम सर्तों को लागू करने में पूरी तरह ताकत अपनी जोग दे तो आप लोगों का अगला कदम क्या होगा ड्राइबरी करना छोड़ देंगे मोगी करें आता कनून बापस नहीं लेंगे तो अपने काम दे देंगे कोई दूसर काम करेंगे करेंगे कि समोसा प्कावडा चानेंगे चाए बेचेंगे ट्रेन में चाई बेचेते थे थे कि हम भी बेचेंगे काहे के लिए करेंगे काहे के लिए 10 साल जेल कटेंगे काहे के लिए साथ लागु कर दीती है तो कहीं न कहीं आप लोगों के मन में यह कि सरकार जो लागु करी क्यूंकि परिश्टिती में आप नहीं होंगे जो कि आप उस अनुकुल आप उसको अरब कर पाएंगे तो क्या लगता है सरकार इस नियम को लागू करने में यह जो रही है ठीक है कई ना कई हीट एंड रंड मामले को ले करके कई ना कई रुकने रुकेगी या और ज्यादा चरम पे होगा नहीं उनको बापस लेना पड़ेगा अगर जो नहीं हो लिए तो पूरा हिंदुस्तान में फिर अंदोलन ह अगली बार जो चुनाव होगी उसमें वह नहीं आएंगे हम लोग बिरोध करेंगे चुनाव होने नहीं राशपति सा सन्ट रहेगा वो ठीक है लेकिन इनका सरकार नहीं बनने देंगे करें जो कला कनून हैं ये पूरे भारत के नागरिक लोग जान जायें कहाज कला कनून खाली ड्राइवर परफा है। लेकिन हाजब killing लाइवर है.